प्रधानमंत्री नरेंद्र modi आज Himachal Pradesh के मंडी का दौरा करने वाले हैं। आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi वहां पर दोपहर करीब 12 बजे 11000 करोड़ रुपए से ज्यादा की पनबिजली परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। आपको बता दें, इससे पहले PM Modi Himachal Pradesh global investors meet के ग्राउंड ब्रेकिंग समारोह की अध्यक्षता करेंगे। प्रधानमंत्री लगातार देश में उपलब्ध संसाधनों की अप्रयुक्त क्षमता का पूरी तरह से उपयोग करने पर जोर देते रहे हैं। इस संबंध में हिमालय क्षेत्र में पनबिजली क्षमता का अधिकतम उपयोग करना एक अहम कदम माना जा सकता है। यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री द्वारा परियोजनाओं का उद्घाटन करना और अन्य परियोजनाओं का शिलान्यास करना इस दिशा में उनके एक महत्वपूर्ण कदम को भी दर्शाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi रेणुकाजी बांध परियोजना का शिलान्यास करेंगे। आपको बता दें, करीब तीन दशकों से लंबित पड़ी इस परियोजना को प्रधानमंत्री के सहकारी संघवाद की सोच से संभव बनाया गया। इस परियोजना को संभव बनाने के लिए केंद्र सरकार छह राज्यों Himachal Pradesh, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड और दिल्ली से बातचीत कर उन्हें एक साथ लाई है। 40 मेगावाट की इस परियोजना का निर्माण करीब 7000 करोड़ की लागत से किया गया है। आपको बता दें कि दिल्ली के लिए बेहद लाभदायक साबित हो सकता है। इसके जरिए दिल्ली को प्रतिवर्ष लगभग 500 मिलियन क्यूबिक मीटर पानी की आपूर्ति हो सकेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi लुहरी प्रथम चरण पनबिजली परियोजना की आधारशिला रखेंगे। आपको बता दें कि 210 मेगावाट की इस परियोजना का निर्माण 1800 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से किया जाएगा। इससे प्रति वर्ष 750 मिलियन यूनिट से ज्यादा बिजली का उत्पादन भी होगा। ये एक आधुनिक और भरोसेमंद ग्रिड क्षेत्र के आसपास के राज्यों के लिए भी फायदेमंद साबित होगा। तो यानी कि आज ये Himachal को बड़ी सौगात प्रधानमंत्री नरेंद्र modi देने के लिए पहुंच रहे हैं।